42 is here. स्वागत और अभिनंदन आपका XZimer के इस नए वीडियो में। विनेगर या सिरके का सर्वप्रथम उपयोग 5000 साल पहले बोलीविया में प्रारंभ हुआ। आज आपको तरह-तरह के सिरके बाजार में मिल जाते हैं। आमतौर पर सिरके में होता है एसिटिक एसिड और मैलिक एसिड। आप चाहे गन्ने, जामुन या सेब में से किसी भी सिरके का इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपको एक ही तरीके के फायदे मिलते हैं। बाजार में आज चारों तरफ सेब के सिरके की धूम है, इसीलिए मैंने सोचा क्यों न बनाया जाए 5 best apple cider vinegar brands का वीडियो। और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है आपकी जानकारी के लिए इस वीडियो में। एप्पल साइडर विनेगर में 94% वाटर, 1% कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम 1% और आयरन और पोटेशियम 2% के साथ अन्य चीजें जो पाई जाती हैं उनकी मात्रा लगभग ना के बराबर होती है। सेब के सिरके के उपयोग से ब्लड शुगर कम होता है। सुबह खाली पेट लेने से पेट भरा होने का एहसास होता है, जिससे आप कुछ कम खाते हैं और शरीर में कम कैलोरी जाती है। परिणाम स्वरूप वजन भी थोड़ा कम होता है या वेट गेन को कंट्रोल करने में सेब का सिरका मददगार होता है। गरारे करने से मुंह के नुकसानदायक बैक्टीरिया प्राकृतिक रूप से मरते हैं। अध्ययन बताते हैं कि पीसीओएस के मरीज डिनर के बाद अगर 15 एमएल एप्पल साइडर विनेगर पानी के साथ मिलाकर उपयोग करें तो 3 महीने के उपयोग के बाद आपके हार्मोन्स लेवल में सुधार नजर आएगा। लेकिन एडवर्टीजमेंट में इनके फायदों के बारे में बहुत बढ़ा चढ़ाकर बात की जाती है। ऐसे लोग जिन्हें लो ब्लड प्रेशर, ऑस्टियोपोरोसिस या हड्डियों से जुड़ी कोई बीमारी हो, अगर आपको किडनी या पेट से जुड़ी कोई बीमारी हो तो आपको एप्पल साइडर विनेगर का उपयोग नहीं करना चाहिए। अगर आपके घर में या आसपास गन्ने या जामुन का सिरका उपलब्ध हो तो आपको बाजार से महंगा सेब का सिरका नहीं खरीदना चाहिए। कंपनियों के एडवर्टीजमेंट पर ना जाइए, केमिकल कंपोजिशन देखिए। सिरके में एसिटिक एसिड और मैलिक एसिड होता है। चाहे आप सेब का सिरका इस्तेमाल करें या गन्ने का। अगर आपको सेब का ही सिरका खरीदना है तो 5% कंसंट्रेशन के ब्रांड को आपको परचेज करना चाहिए। 4% कंसंट्रेशन होने की वजह से ही मैंने वाव के एप्पल साइडर विनेगर को इस लिस्ट में शामिल नहीं किया है। इस वीडियो में बताए गए सभी ब्रांड 5% कंसंट्रेशन के हैं। केमिकली ये सारे ब्रांड एक जैसे हैं। प्राइसिंग डिफरेंस सिर्फ कंपनी की ब्रांड वैल्यू और मार्केटिंग की वजह से है। आपको जो पसंद आए वो ब्रांड आप खरीद लीजिएगा, पर ध्यान रखिएगा कि चमत्कार की उम्मीद मत रखिएगा। और आइए अब बात करते हैं 5 बेस्ट ब्रांड्स के बारे में, और इन्हें खरीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक का भी उपयोग कर सकते हैं। तो नंबर 5 पर मैंने रखा है Dabur Himalayan apple cider vinegar को। 500 ml की मात्रा 320 रुपए में आपको मिलती है। इसके बाद नाम आता है नंबर 4 के ब्रांड का, और नंबर 4 पर मैंने रखा है NourishVitals Apple Cider Vinegar को। 500 ml की मात्रा आपको दो सौ उनचास रुपए में मिल जाती है। इसके बाद नंबर 3 पर नाम आता है St.Botanica का Natural Apple Cider Vinegar. 500 ml की मात्रा दो सौ चौबीस रुपए में मिलेगी।
नंबर टू पर है DiSano Apple Cider Vinegar, जिसकी 500 ml मात्रा आपको दो सौ बारह रुपए में मिलती है। इस कैटेगरी में सबसे सस्ता है हेल्थ कार्ट का Apple Cider Vinegar Unflavored, जिसकी 500 ml मात्रा आपको एक सौ उनचास रुपए में मिल जाएगी। जो ब्रांड आपको पसंद आए आप उन्हें खरीद सकते हैं और मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको Apple Cider Vinegar को परचेज करने में फायदा होगा। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। मैं हूं डॉक्टर सतीश पांडे, आपके लिए इस वीडियो को एडिट किया है शिल्पी शर्मा ने। और इस विषय से संबंधित अगर आपका कोई अनुभव या प्रश्न हो तो कमेंट कीजिएगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।